तो अट्सब दोस्तो मेरा नाम है साहिल सिंग और आप देखरो टेक्स है ट्रिक्स तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात कने वाले हैं कि अपना जो मुबाइल का होता है कि आपके मुबाइल में ग्राफिक्स काड नहीं याणि कि आपका मुबाइल में GPU कौन सा है जिया आपका लोग ग्राफिक्स कौन सा है कैसे पता करें बस यह समझ लो आज की इस वीडियो में आप लोग का बताओंगा कि अपना मोबाइल का फूल A2Z डीटेल कैसे निकाले भोशन दिखेंगए सामाइनि दीख जाता है क्या दिया हुआ कौन और देखने का मॉगायल में नहीं है ये बात आप सभी को पता है मगर आज में आप लोग बताओंगा बेए Um का का यां लोग बहुत हाता काम यू वीडिये लोग जै लो जिए आपके मुबाagठों को जानना बहुत जारी कि आपके मोबाइल में क्या सीज हुँ कितना गिगाहाइट्स में आपका चल जाए पूरा चीड़ा आप लोगए आपको पता चल जागा तो आप एक है अगर आपो चैनल पर नहीं हो ना तो भल्य हो चैनल को सब्सक्रेब करからब कर लेना तो कि आपका एक लाइक ना हमारे लेंज बहुत ज्यादा कीमति मुपी चैनल सब्सक्रेब कर लो और अगर विडियो पसंद आहे तो दोषा चलिए बाइते हैं दोस्तों मैं आप दोस्तों कि बाई settings में चल जाएंगे दिख जाएंगा तो बाई ऐसा नहीं है settings में आपको पूरा detail नहीं दिखता है आप लोग बस वहां RAM storage किसी-किसी में सी processor दिखता होगा और उससे ज्यादा कुछ नहीं दिखता है मगर यह जो trick है आप लोग का पूरा detail A to Z कोई भी चिन मि नहीं होगा उसके लिए आप लोग एक application का download करना पड़ेगा जिसका नाम है भाई लोग CPU-Z के एक बहुत ज्यादा अच्छा application है in fact भाई लोग यह जो CPU-Z है यह आपका भाई लोग computer में भी उपलब्ध है यह भाई लोग आपका computer में भी available है computer के लिए भी आता है PC version भी आता सकते हो इसमें आप लोग पूरा ए-to-z detail दिख जाएगा ओके तो इसको भाई लोग इंस्टॉल कर लेना तो मैं इसको फटा-फट open कर लेता हूं बहुत कमाल का application है भाई लोग मेरे की बहुत अच्छा लगा यह application आपको सब पता चल जाएगा कि आपके mobile में कौन सा sensor है क्य यह भी दीख रहा है मेरा mobile लोग Qualcomm Snapdragon 435 है जो कि भाई लोग 1.40 GHz का है अब आप लोग भोलो के भाई तुम्हारे फोन में इतना low-end processor कैसे है तो भाई लोग मैं बता दो मेरा कोई अच्छा फोन नहीं है मेरा बहुत पुराना फोन है इसलिए तुसका mind मत करना ओके तो यहा आप कोर है कौन सा आर्किटेक्ट्चर में बहुत बना हुआ है यहां पर ही आप लोगों को पूरा लिखा हुआ है यहां प्रोसर को कितना नैनोमीटर का प्रोसर और सदिश्वालों यह भी लिखा हुआ है आपका GPU Renderer जैसे कि आप यहां पर देख सकते हैं यहां लिखा GTX 750 Ti, GT710, GT730, GTX 1050 Ti इस तरह आपका मॉबाइल में जो ग्राफिक्स कार्ड होता है यहां AMD का ही ले लो, AMD में आपका हो जाएगा AMD RX 570 तो बहुत सारे टैप का जैसे मॉबाइल में भाइलों दो विरेंट है वैसे भाइलों तो यहां जैसे कि आप भाइलों देख सकते हैं आपका GPU है कितना MHz में इसका Speed है वो भी लिखा हुए साधे साथ यहां आपका device क्या है कौन सा है Oppo है देख सकते भाइलों पूरा चीज लिखा हुआ है कितना GB RAM है कितना GB RAM एवलेबल है कब release हुआ था phone जैसे कि आप देख सकते लिखा हुआ है system में क्या है कौन सा Android है कौन स जावा है कौन सा सब चीज आप लोंगा दिखा हुआ है रूट एकसे है कि नहीं बैटरी कितना है सब चीज आप लोग जैसे कि देख सकते लिखा हुआ है thermal sensor कौन-कौन सा है about में भी आप लोगो दिखता हुआ कि तुमीदे कि आप लोगो पता चल गया हो कि आपना आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लेकर तब तक के लिए बाइब बाइब तो भाइड चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना अब अब अब